नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। वैकेंसी न्यूज़ अपडेट लेकर एक बार फिर उपस्थित हूं दोस्तों। और वैकेंसी का अभी थोड़े दिन पहले मैंने अपडेट दे दिया था, हिमाचल प्रदेश एसएससी की ये वैकेंसी है। अब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसमें हमें ये पता लगेगा कि कौन-कौन से स्टेट वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पूरा कंप्लीट इस वीडियो में हम आपके साथ चर्चा करेंगे, आप वीडियो को लास्ट तक कंप्लीट देखना। एज कितनी रखी गई है, फुल एग्ज़ाम का पैटर्न पूरी तरह से जारी हो चुका है, syllabus आ गया है, तो इन्हीं सब पर मैं आपके साथ चर्चा करूंगा। पोस्ट के बारे में तो डिटेल हम पहले से कर ही चुके हैं, सो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। अभी हमारे साथ जुड़े हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड आप ज़रूर कीजिए। आइए दोस्तों भर्ती की बात करते हैं। आईटीआई होल्डर्स के लिए एंड स्पेशली मैं कहूँगा कि अगर आप हिमाचल से बिलोंग करते हैं तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी मैं इसे कहूँगा। आपसे रिक्वेस्ट है ज़रूर इसका आप लाभ उठाएं। दोस्तों वैसे तो एसएससी ने जारी किया है एडवर्टीजमेंट, इसलिए कई सारे डिपार्टमेंट्स है, लेकिन मैं Himachal Pradesh state electricity board के बारे में बात कर रहा हूँ, जिसमें आईटीआई होल्डर्स के लिए वैकेंसी है। तो एक एक करके मैं आपको सारी जानकारी बोर्ड पर दे देता हूँ, मोटा-मोटा आपको समझ में आ जाएगा। विभाग का नाम है Himachal Pradesh state electricity board limited, ठीक है, Himachal Pradesh state electricity board limited विभाग का नाम है। पोस्ट कौन कौन सी है my dear इसमें, तो कम से कम एक आईटीआई होल्डर सेम क्वालिफिकेशन के आधार पर लगभग पाँच पदों पर भर्ती कर सकता है। पाँच अलग-अलग पोस्ट है यहाँ पर आईटीआई होल्डर्स के लिए। एक एक करके मैं आपके साथ चर्चा करूंगा कौन सी पोस्ट है, उसके लिए क्वालिफिकेशन क्या है, सीटें कितनी हैं। बस आप बने रहिए और लास्ट तक देखिए। सबसे पहले दोस्तों क्रूशियल डेट के बारे में बात करता हूं और फिर बात करूंगा कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, जो मेन क्राइटेरिया है ना उसी पर आऊँगा। अगर मैं ऑनलाइन फॉर्म सबमिट के स्टार्टिंग की बात करूं तो ये इकतीस मई, थर्टी फर्स्ट मई 2022 से स्टार्ट हो जाएगा, जबकि इसकी क्लोजिंग डेट जो है दोस्तों वो है 30 जून 2022, यानी लगभग एक महीने का समय तो आपको यहाँ मिल गया। आज ही अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। बेटर तैयारी के लिए हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए। और इसके बाद भी लगभग दो से तीन महीने तो कम से कम वो देगा, तो कुल मिलाकर चार महीने का वक्त आपके पास है, अच्छी तैयारी आप कर सकते हो। सेकंड पॉइंट दोस्तों मैं बात करूंगा तो वो है एज के बारे में, ठीक है ना। जो आयु यहाँ पर रखी गई है ना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है ना वो असेंशियल क्वालिफिकेशन में एज के बारे में ही बात करते हैं। दोस्तों एज यहाँ पर 18 वर्ष से लेकर 45 वर्ष तक की एज रखी गई है, ठीक है ना।
रिजर्व कैटेगरी को एज पर रिजर्वेशन छूट मिलेगी। ये जो क्राइटेरिया होता है हमेशा अनरिजर्व कैटेगरी के लिए होता है, आप ध्यान रखें। तो अनरिजर्व कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। अब आ जाइए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं पोस्टों के बारे में। सबसे पहले देखो, एक पोस्ट है जिसका कोड है 971, कुल पाँच है, नौ सौ इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिचहत्तर, पाँच कोड है पोस्टों के जिन पर आईटीआई वाला भर सकता है। पोस्ट कोड जो है, ये पोस्ट है लाइनमैन की माय डियर, ठीक है ना। और मैं आपको इसमें जो कुल पद है ना, एक बार वही बता देता हूँ लाइनमैन के लिए जो टोटल सीट है ना, क्योंकि बाकी तो सर्किल वाइज है। 186 यहाँ पर टोटल सीट है लाइनमैन के लिए और सर्किल वाइज है, जैसे कुल्लू, मंडी, हमीरपुर, बिलासपुर, शिमला, ठीक है, इन सब के लिए अलग-अलग जो है वो सीटें डिवाइड कर रखी है। लेकिन ओवरऑल आप ये समझ लीजिए कि है। उसके बाद में दोस्तों नौ सौ बहत्तर नंबर पोस्ट कोड है, ठीक है, और उस पोस्ट का नाम है S S A, sub station attendant. क्या नाम है दोस्तों पोस्ट कोड का? सब स्टेशन अटेंडेंट जो है वो पोस्ट का नाम यहाँ पर रखा गया है। और इसकी टोटल कितनी सीटें हैं मैं आपको ये भी बता दूं। तो जो पोस्ट कोड 72 है दोस्तों, इसके लिए ओवरऑल जो सीटें हैं वो भी लगभग इसके जितनी ही है। और 172 वाले की जो है 163, एक सौ तिरसठ सीट यहाँ पर पोस्ट कोड नौ सौ बहत्तर एस एस ए के लिए है। पोस्ट कोड 973 दोस्तों, इसका नाम है इलेक्ट्रीशियन पोस्ट का। इन सब के लिए क्वालिफिकेशन सेम है, तो मैं आपको एक बार लास्ट में कवर अप करवा दूंगा कि इसके लिए जो भर सकता है वो तो टोटल सीट के हिसाब से कितनी है। इलेक्ट्रीशियन के लिए जो यहाँ पर टोटल सीट है दोस्तों वो है 112 पोस्ट। अब देखो कोई वो लिमिट नहीं है, तो अगर एक आईटीआई होल्डर बच्चा है तो वो तीनों के लिए फॉर्म अप्लाई करें, क्योंकि पेपर तो इनको अलग-अलग दिन लेना पड़ेगा, सेम डे एग्जाम नहीं ले सकते। दोस्तों पोस्ट कोड 974 जो है इसका नाम है इलेक्ट्रीशियन पावर हाउस, ठीक है ना, electrician power house E P H के नाम से इन्होंने दिया है और इसमें कुल 22 सीटें हैं, 974 वाला पोस्ट कोड। अगला जो है इसमें 975 वाला दोस्तों, तो 975 जो पोस्ट कोड के नाम से है इसका नाम है इलेक्ट्रीशियन केवल इलेक्ट्रीशियन है, लेकिन वो इलेक्ट्रीशियन था और इसमें अलग अलग है दोस्तों, एम एंड टी है, ठीक है ना, मैकेनिकल एंड ट्रेनिंग वाला होगा। तो इसमें टोटल है 22 सीटें। कुल मिलाकर के ये पाँच पोस्ट है जहाँ एक ही क्वालिफिकेशन रखी गई है, एक ही आईटीआई होल्डर जो है इसमें फॉर्म भर सकता है। तो आ जाइए दोस्तों, अब इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। अब क्वालिफिकेशन के साथ ही मैं आपको बता दूँगा, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जो रखी गई है ना, उससे आपको बड़ा पता लगेगा कौन-कौन भर सकता है। दो शर्तें रखी गई है, मतलब हिमाचल प्रदेश वालों को प्राथमिकता ही मिलेगी कुल मिलाकर। जो क्वालिफिकेशन दोस्तों यहाँ पर मांगी गई है ना, वो बहुत सिंपल क्वालिफिकेशन है। टेन प्लस आईटीआई रखा गया है, ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन आईटीआई में इलेक्ट्रीशियन भर सकता है और वायरमैन भर सकता है, इन दो के अलावा कोई नहीं भर सकता, ठीक है। अब ये तो है सबके लिए, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, पांचों के लिए सेम क्वालिफिकेशन रखी गई है, तो एक बच्चा इन तीनों में भर सकता है। लेकिन my dear यहाँ प्रॉब्लम करती, या करके लिख दिया और या मैं दे दिया डिप्लोमा, यानी अगर किसी के पास थ्री ईयर इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा है, ठीक है ना, तो वो भी भर सकता है। यानी आईटीआई वाला भी भर सकता है, डिप्लोमा वाला भी भर सकता है, दोनों के लिए सेम क्वालिफिकेशन रखी गई है। तो यहाँ थोड़ी सी प्रॉब्लम है, पेपर का लेवल जो है ना वो आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर सकता है। अब देखो दूसरी शर्त क्या है, यहाँ पर एक शर्त है my dear, योग्यता के साथ साथ वो आपको पालन करना जरूरी है। शर्त ये है कि या तो आप हिमाचल प्रदेश के निवासी हो, ठीक है, आइदर और है, दोनों में से एक होना चाहिए। अगर हिमाचल प्रदेश के निवासी नहीं है, भारत में किसी और राज्य से है, इंडियन तो ज़रूरी है ही देखो, तो फिर हिमाचल प्रदेश से आपने टेंथ किया हुआ हो, यानी आपने जो एजुकेशन ली हो और वो भी टेंथ स्टैंडर्ड की, वो या तो हिमाचल प्रदेश से ली हो, तब आप एलिजिबल हो। तो ये आपको दो चीज़ें हैं, शर्तों का पालन करना पड़ेगा और कोई बात नहीं है। क्वालिफिकेशन सबके लिए सेम है, बिल्कुल जितनी भी पोस्ट है सारी पोस्टों के लिए सेम क्वालिफिकेशन है, इसलिए ज़्यादा आपको अलग सोचने की ज़रूरत नहीं है। फीस के बारे में बता दूं थोड़ा सा, तो जो अनरिजर्व कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी है, उनसे तीन सौ साठ रुपये की फ़ीस ली जाएगी। रिजर्व कैटेगरी जितनी भी है उनसे एक सौ बीस रुपये की फ़ीस ली जाएगी और बाकी सभी जो भी है वो फीस से मुक्त रखे जाएंगे। मोड ऑफ सिलेक्शन, मेन तो syllabus पर बात करें तो ये ज़्यादा ज़रूरी है मेरे हिसाब से, इसी को समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है।
ठीक है, एग्ज़ाम कैसे होगा? देखो एग्ज़ाम जो है वो ओ एम आर सीट पर ही होगा और ओ एम आर सीट में रहेगा क्या वो देखो 200 क्वेश्चन आएंगे। एक मेरे पास इसका पेपर है, आपको मैं टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा। हमारे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप ले सकते हैं। पूरा फुल 200 क्वेश्चनों का मेरे पास है। 100 नंबर का रहेगा, यानी 1/2 का प्रत्येक क्वेश्चन हो गया। ठीक है, अब इसमें 120 क्वेश्चन जो आएंगे वो तो होंगे ट्रेड से रिलेटेड, और जो बाकी आपके 80 क्वेश्चन बच गए ना, वो 80 क्वेश्चन आएंगे कौन कौन से देखो इसमें जनरल नॉलेज हिमाचल प्रदेश का, करंट अफेयर्स के भी इसमें क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, इसमें ओवरऑल कौन कौन से रहेंगे तो general knowledge including general knowledge of Himachal Pradesh, current affair, everyday science, logical science, यानी कुल मिलाकर के इसमें नॉन टेक है, हिंदी, इंग्लिश टेंथ लेवल की, सोशल साइंस, ये सारे सारे इसमें है। तो जो पुराना पेपर है ना उसमें ये सब चीज़ें हैं मेरे पास, आपको उस पेपर से मिल जाएगी। ठीक है, किसी भी और जानकारी के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पूरा pdf नोटिफिकेशन पढ़ें, वो भी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा। वीडियो लाइक ज़रूर करें, चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, ऐप डाउनलोड ज़रूर करें। बहुत धन्यवाद।